नमस्कार आप देख रहे हैं जया वोईस मैं हूँ आप सभी के साथ रिया डंवाल बुलिटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी और एहम खबर के साथ सबसे पहले बात कर लेते हैं बड़ी खबर की मिर्जापूर सडख हाथ से का सीम योगी आदितिनात ने संग्यान लिया है सीम ने मृतकों के परेजनों के प्रती समवेधिना व्यक्त की है अफसरों को तुरंत मौके पर पहुचने के निर्देश दिये हैं राहत बचाफ कारे में तेजी लाने के भी सीम योगी आदितिनात ने निर्देश दिये हैं सीम योगी ने साफ तोर पर अधिकारियों को कहा है कि घालों का समूचत उप्चार किया जाए बता दे कि मिर्जापूर सडख हाथ से में अब तक 10 लोगों की मौत हो गई है सवार करने के भी मिर्देश दिये है तो मिर्जापूर में एक ट्रक ने ट्राक्टर को पीछे से टक्कर मार दी थी ट्राक्टर में सवार मजदूरों में से इस हाथ से की वज़ा से 10 लोगों की मौत हो गई कि मिर्जापूर हाइवे पर एक ट्रक ने ट्राक्टर को पीछे से टक्कर मार दी ट्राक्टर पर सवार मजदूरों की मौत हो गई है 10 लोगों की इस हाथ से अब तक मौत हो गई है हम लोगों को सूचना मिली कि मिर्जा मुराद कच्छवां बॉर्डर पर जीटी रोड पर एक एक एक्सिडेंट हुआ है जिसमें की एक ट्राक्टर जिसमें 13 लोग सवार थे जो की जन्पत भदोही से जा रहा था और बनारस की तरफ जा रहा था उसको पीछे से एक ट्रक ने टक्कर मारी है जो की अनियंत्रित हो चुका था तद्काल इस सूचना पर हम सभी लोग वहां मौक्य पर पहुंचे और वहां पर बचाओ का कारे शुरूर किया गया उन 13 लोगों में से 10 लोगों की मृत्ति हो गई और तीन जो घायल हुए उनको तद्काल इलाज के लिए बेच्चु भिजवा दिया गया है यह सभी तेरह लोग जन्पद और भदोही में काम करते थे लिवर का हलाई का काम करके वापस अपने गाउं जो की मिर्जा मुराद में पढ़ता है बनारस में वहां लौट रहे थे तो मिर्जापुर से पुरा मामला आप देख सकते हैं यह भीषण हादसा हो गया मिर्जापुर में जहां एक ट्रक ने ट्राक्टर को पीछे से टक्कर मार दी ट्राक्टर में 13 मजदूर सवार थे जो मजदूरी करकर वापस लौट रहे थे वही इस हादसे की वज़ा से 10 मजदूर की मौके पर ही मौत हो गई वही तीन मजदूर गंभी रूप से घायल है जिने अस्पिताल में इलाज के लिए भरती कराया गया है हादसे के बाद मौके पर अफरा तफरी मज़ गई पुलिस प्रसाशन मौके पर पहुचा वहीं CMU की आदितिनाथ ने भी मामले का संग्यान लिया है राहत बचाफ कारे में तेजी लाने के अधिकारे को निर्देश दिये है साथी घायलों के समूचित उप्चार के भी आदेश दिये है वहीं 10 मज़ूरों की मौके पर ही मौत हो गई वहीं दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी ने भी मामले का संग्यान लिया है उन्होंने मृतकों के लिए मौावजे का एलान केंदर की तरफ से किया गया है जादा जानकारी के लिए सीधा रूप कर लेते हैं समवादाता कमलेश का कमलेश जिस तरह से यह हाथसा हुआ दस मजदूरों की मौत हो गई तीन मजदूर अभी गंभीर रूप से घायल है क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है क्या कुछ अपडेट आपके पास देखे रिया जी बताजों कि कल रात में जो यह सब भदो ही काम लगा हुए तो वाँ स्टैट्रिंग था जो कि मकान की स्टैट्रिंग हो रहे थी फिर इसके बाद उनको काम पूरा करनेश में बना रहा जाना हुआ तो यह सब काम सब्सक्राइब करने से लिए तो मिल्दा मुराज परता है मुराज के पास कच्वा थाना के अंतरगत हाईवे पर आजा रहा तो जैसे कि कच्वा थाना स्टैटे के पास पहुश्चे हाईवे पर जो ट्रस इतने तेजी से घ्रती रप्तार से आई को नियंतरित होते हुए मा और ट्रेक्टर को दक्ता मारने के बाद जो एक दिवादा स्ट तोड़ते हुए ट्रस दूसरी तरह भी बीर गई बता दे कि जिसने तेरा लोग सवार से मौके पर इतनी बेरहमी से दस लोगों से मौत हो चुश्ची है कि बता देरिया कि जो इसी एक्सिदेंट हुआ तक तो उसके बाद तुरत कच्वा खाने पर पोन करते कच्वा खाने कोम करने का मिर्जा करते है जो एसी अभी नंदन सज्चार में लेकर पुर्ष में साथ पाउच्के नहीं हो पाए तो उन लोको पतकाल दिया क्यों वारासी उसी इलाज की बेश्च जाने काफी दुखा दिया हादसा मौके पर दस मजदूरों की मौत हो गई है वहीं तीन मजदूर जो है गंभी रूप से घायल है जुनका इलाज चल रहा है कमलेशा आप नजर बनाय रहे हैं बहुत बहुत शुक्रिया ज़ान कारी के लिए माई खबरों में आगे बढ़ते हैं बात अमेठी की कर लेते हैं चार लोगों की हत्या होने से अमेठी देहल उचा है जिले में चार लोगों की हत्या का मामला सामने आया है सुचना पर पहुची फॉरंसिक टीम ने चार्च शुरू कर दी है फॉरंसिक टीम ने घटना स्थ पूरे परिवार की इस गोली कांड में मौत हो जाती है चार लोगों की मौत से पूरा मेठी देहल गाया है सुचना पर पहुची फॉरंसिक टीम और पुलिस मौके पर पहुची जिसके बाद फॉरंसिक टीम ने घटना स्थल से सारे सुबूत जो है वो जुटाए पुलिस के ADG जोन लखनाव और IG ने भी घटना स्थल पहुच के निरिक्षण किया है पुलिस ने दो बच्ची और दमपती के शव को कबजे में लो लिया है टीम सभी पहलों पंजाच के लिए राय बरेली रवाना हो गई क्योंकि ये जो परिवार है ये राय बरेली का ही रहने वाला है काम के सिल्सले में अमेट ही रहता था इस पूरे मामले में एक ही परिवार के चार लोगों की मौत हो गई है में पती-पत्री समेट वो बच्चे भी है। में पती-पत्री समेट वो बच्चे भी है। उसकी पत्री और पांच और देर साल की दो मासून बच्चिया। कई राउंड फायरिंग हुई जिसमें एक ही परिवार के इन चारों लोगों की मौत हो गई है। अमेठी से दिल धहला देने वाला मामला और इस मामले से ये हत्याकान से पूरा का पूरा अमेठी देहल उठा है। तो ये बड़ी खबर आपको बता दे अमेठी से जहां सरकारी टीचर उसकी पतनी और दो मासून बच्चियों को कुछ बदमाशों ने मौत के खाट उतार दिया। जादा जानकारी के लिए सीधा रूप कर लेते हैं मौमद आसिफ का। जहां पर राय बरेली दिले के रहने वाले शुक्षक सुनील और उनका फुरा पश्चार के मकान में। कल देर साम कुछ बदमाश पहुचते हैं जहां पर तावा को गोलिया चलाते हैं इसकी पत्री और दो बच्चों की मौत हो जाती है। यह वार्दात पुरी तरह से फिल्मी स्टाइल में अंजाम दी गई। वार्दात को अंजाम देने के बाद बड़ आसानी से जो बदमाश से हत्यारे पेश परार होने में काम्याब हो गए। सूचना पर पुलिस पहुष्टी है, डाग स्क्वाइट, कीम पहुष्टी है और देर राज कर्द अधिकारियों के पहुष्टने का स्विश्चिला जारी रहा। और इस हत्याकान के जीचे अभितकार को पुलिस को कोई आहाम फिराद नहीं मिले हैं। लेकिन शुर्बाती दौर में इस तरह से पुलिस ने एक छोड़ाल के मामले का एंगल किया है। और यह कहा है कि राइवरेली जिले में इलाज के दौरान चंदन बर्मा नाम के युवक ने शुलखानी किया था जिसका इसकी तरफ से मुकदमा दर्श कराया गया था। जो शुरान चंदन आरोपी था चंदन बर्मा उसने जान से मानने की खंती दीव दी तिलाल इस मामले में जिस चंदन बर्मा का आप नाम ले रहे हैं मुक्य आरोपी क्या इसी को बनाया गया है कोई नाम जद एफायार इसके खिलाफ कि इस मामले में जो पुरिष की तप्रीष की बात करें तो पुरिष की तप्रीष का इंगल सेशन लही है और मुक्य रूप से जो शंदन बर्मा का नाम आ रहा है इस पर पुरिष का पासिस्थ है कुई को बनादर्श कराया गया था। कि इस मामले में जिस तरह से दीजी पी पसांत कुमान ने अब इस्टियप को भी लगाज़ा है मंगेश यादो एंकाउंटर करने वाली टीम यानि की भीके साही और उनकी टीम को लगाया गया है और तरह की जाज़ चल लई है और जिस तरह से यह निर्शन सत्या हुई दनि से तो खोया है जिसमें पती पतनी समेत दो मासूम बच्या शामिल है उसकी भरपाई कैसे पुलिस की जाज की बात करें कितने आगे पहुच पाई है क्या कुछ निकल कर सामने आए क्योंकि कल शाम इस हत्याकान को अंजाम दिया जाता है क्या कुछ CCTV खंगाले जा रहे हैं घ अंजाए कर दिया या जो घचना हुई कहीं न कहीं पुलिस का पेलियर दर्टाती है उसकी नौराच चलना आयों साथी साथी मिजराईल आउर इडान यूद चलना आयों कुल लेकर BGP और आसरी मिजि तर्कार ने पुलिस को हाई है यह या यह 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 झाल जाती है जिस तरह से तरह गोलियों की सलसाहत हुई इससे कहीं न कहीं आसपास से लोग पूरी तरह से धिल गए कोई भी इस मामले पर बोले तो तैयार नहीं है इस तरह से पूरा मामला सामने आया है एक ही परिवार के चार लोगों की गोलियों से हत्या कर दी जाती है इस मामले को लेकर अब फुलिस प्रिसाशन पर भी सवाल उठ रहे हैं, लोईन ओर्डर पर भी सवाल उठ रहे हैं और इसी को लेकर राजनीती भी हो रही है यहां रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक लिए आप बने रहेगा, आपके पास वापस आओंगे मुहमद आसिफ यहां रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक ले, ब्रेक के बाद एक बाद फिर से आप सभी का स्वागत है तो अमेठी के मामले को लेकर, यानि अमेठी हत्याकान को लेकर अब सियासत भी पूरी तरह से गर्मा गई है सपा प्रमुक अखिलेश यादव ने अमेठी जिले में एक ही परिवार के चार लोगों की हत्या के मामले में पोस्ट किया है अखिलेश यादव ने हत्या को लेकर कानून व्यवस्था पर सवाल खड़ी किये है साथी इशारों इशारों में कानून विवस्ता को बद हाल भी बता दिया है तो अमेठी हत्याकान को लेकर अब सवाल उठने शुरू हो गए है अखिलेश यादव ने इस मामले को लेकर योगी सरकार पर निशाना साथा है मुहमद आसिफ लगातार हमारे साथ बने हुए है मुहमद आसिफ जिस तरह से इस पूरे हत्याकान को अंजाम दिया गया सवाल यही कि आखिर पुलिस कहा सो रही थी इस वक्त आखिर क्यों पुलिस प्रिसाशन की नीद नहीं जगी और जिस तरह से लॉयन ओर्डर की बात की जाती है जीरो टॉलरेंस की नीती की बात की जाती है योगी सरकार द्वारा वो सब यहाँ पर फेल साबित हो रहे हैं और यही वज़ा है कि इसको लेकर अब विपक्ष भी हमलावर है आसिफ उमारे साथ अभी नहीं है आसिफ का रुक करेंगे थोड़ी देर में वहीं आपको बता दे कि अब इस मामले को रेकर राजनीती भी पूरी तरह से गर्मा गई है जिस तरह से अमेठी का ये पूरा मामला सामने आया जहां एक ही परिवार के चार लोगों की हत्या कर दी गई गोली कांड को अंजाम दिया गया वहीं इस मामले को लेकर अब अखिलेश यादव ने भी सवाल खड़े किये है अखिलेश यादव ने तस्वीर पोस्ट कर लिखा है कि कोई है कही है और सवाल खड़े करे है मुहमद आसिफ अमारे साथ जुड़ गये है मुहम्मद आसिफ जिस तरह से अमेठी हत्याकांट को लेकर अब सवाल यही उठ रहे हैं कि एक तरफ जहां योगी सरकार जीरो टॉलरेंस की नीती की बात करते हैं लॉइन और की बात करते हैं वहीं धरातल पर तस्वीरे कुछ और है और यही वज़ा है कि अब विपक्ष के निशाने पर हैं योगी सरकार इसी तौर पर जो अमेठी जिले के सुरतन गंशाना खेत में जो लिस्तान सथ्या हुई है चाल लोगों की हथ्या हुई है उससे कई न कई परदेश कुरी तरह से हिल गया है अगर बात करें अभी सत्यकान को लेकर तो इस पर सियासत भी देज हो चली है और योगी सरकार पर लगातार हमने ही भी बोले जा रहे हैं अगर बात करें UPCM योगी आजित नात ने तो योगी आजित नात का इस वारदात के बाद कुवंत बयान आया कहा कि आच्छम अपराद है किसी की दोशी को बस्ता नहीं जाएगा लेकिन इस तक के बीच इस तरह से अगर बात करें रायवरेली सांसाद राहुल गानली की उन्होंने एक्स पर पोस्ट कर कहा है कि अगर ज़रुवत करें की इंसाफ के लिए प्यूर्टों को तो वहाँ आमेठी पहुँचेंगे और इंसाफ दिलाने का काम करेंगे साथ के आसिफ अखिलेश यादव ने भी ट्वीट किया है और यूगी सरकार पर निशाना साथते हुए पिक्चर पोस्ट कर लिखा है कोई है कही है और प्रश्न उठाए है कि आखर पुलिस कहा है जिस लॉयन ओर्डर की बात की जाती है जीरो टॉलरेंस की नीती की बात की इस तरह से उनोंने सारों सारों में आख कहने की कुछ चुछ है कि कानून ब्रश्न उठा यूटि विफ पुलिस के खर्श हो चुछ है अपराधी कुछ भी गुवारदात कर जो है आखर पुलिस का डर नहीं और यही वज़ा है कि अमेठी में इतना बड़ा हत्याकान्ड हो खबरों में आगे बढ़ते हैं खबर संभल से है जोहां संभल पुलिस को बड़ी सफलता मिली है बता दे कि मानव तसकरी गिरों के तीन सदस्यों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है बच्ची को बेचने आये थे तीनों आरोपी वही मौके पर पहुचकर पुलिस ने तीन मुक्पीर खासना है पुलिस को सुचना दी कि कुछ लोग हैं जो मुरादाबाद से यहां पे बनियाठेर ठाना चेक्तर में आये हैं और एक बच्ची को साढ़ हजार रुपे में बेचने के लिए जगय जगय घुम घुम के प्रयास कर रहे हैं और बता रहे हैं कि इस बच्ची जो इसकी उम्र 13 वर्स है उसको रिकवर किया गहनता से पूस्ताच करने पे पता चला कि इस नावालिक बच्ची के पिता इनों यह अपनी बच्ची को साड़ाजार रुपे में बेचना चाहते थे जो की एक हुमन ट्राफिकिंग के तहते का प्राभ है इसमें इस तरीके के काम करने में अभ्यस्त हैं इन तीनों लोगों को चाइल्ड ट्रेफिकिंग और हुमन ट्रेफिकिंग के सेक्शन 143-4 बी एनेस में गिरफ्तार करके आज जील बिजा गया है वही खबर इटावा से है जहां भारत एक्स्प्रेस ट्रेन दुरखटना ग्रस्थ होने से बाल बाल बच गई बतादी कि अयोध्या से आनंद विहार जा रही वंदे भारत ट्रेन बेल से तकरा गई जुसके बाद वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का इंजन फेल हो गया वहाई सूचना पर पहुँचे रेलवे की तकनीकी टीम ने इंजन को दुरुस्त कर ट्रेन को आनद विहार के लिए प्रवाना किया वहाई एक खबर बुलंशेर से आपको बताते हैं जहां बुलंशेर में बड़ा सड़ा खाथसा हो गया कैंटर पलटने से बड़ा हाथसा सड़कों की हालत बेहत खड़ाब है इस जोरान सड़कों की खड़ाब हालत से यह हाथसा हुआ है कैंटर पलटने से बाल बाल बचवा चालक बुलन शेहर के चिरगर बाइपास पर ये कैंटर पलट गया सडकों की बधाल स्थिती की वजह से ये हाथसा हुआ है सडकों की स्थिती की वजह से कई सडक दुरखटनाय होती रहती है आए दिन वहीं बुलंच शहर से पुरा मामला जहां सडक की बधाल व्यवस्था की वजह से सडक में गड़ों की वजह से एक कैंटर पलट गया हाला की कैंटर चालक बाल बाल इस हाथ से से बच गया है खबर प्रियागराद से है जहां पूर्व सांसद कपल मुनी करवारिया और सूरजभान करवारिया को मिल गई है दोनों भाईयों को 4 अक्टूबर से 10 अक्टूबर ती की पैरोल मिल गई है बतादे कि बीज़पी के पूर्विधायक निलम करवारिया की तेरफीक में शामल होने के लिए उन्हें पैरोल मिल गई है वाई हर्याणा में भी गूंज रहा है यूपी के मंगेश यादव एंकाउंटर का मामला जूई हाँ बतादे कि सपा प्रमुक अखिलेश यादव ने मंगेश यादव एंकाउंचर को लेकर एक बार फिर से बीज़पी पर निश्राना साधा है अखिलेश यादव ने एक्सपर पोस्ट कर कहा कि यूगी सरकार के पाप बीज़पी को हर्याणा में भी खा गया मंगेश के हत्यारे को तो देर सवे रेकानून सजा देगा लेकिन हत्यारों को सनरक्षण देने वाली भाजपा का पतन शुरू हो गया है खबर अम्रोहा से है जहां शौर्ट सरकिट से कार में भीशण आग लग गई वही देखते ही देखते चलती कार आग का गोला बन गई इस दोरान चालक ने फोरन कार रोक कर खुद को बचाया आग का लाइव वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहा है गटना सुमवार दुपहर हाइवे पर चौधरपुर में फ्लाय ओवर के पास की है इसी के साथ बुलिटन में फिलाल के लिए सिर्फ इतना ही खबरों का सिलसला जारी रहे का बने रहे हमारे साथ